चलो यार आज 10 किलोमीटर तक साइकिल चलाएं, थोड़ा यहाँ पर रेस्ट ले लेते हैं।
रुको जरा।
यार एक सीट कवर मंगाना था, हमारा साइकिल में सीट कवर नहीं है, साइकिल चलाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, तो कौन सा बेस्ट सीट कवर रहेगा, चलो पहले ऑर्डर करते हैं यहाँ पर ही।
म्यूजिक।
अरे हाँ, बेस्ट सीट कवर मिला यार, चलो ऑर्डर हो चुका, आप देखते हैं कब तक आता है। तो चलो अब हम चलते हैं यहाँ से, काहे कि अभी बहुत सारा काम भी है। चलो यार, अरे यार इस seat का है मेरा हिल रहा है यार, ये
गजब बेइज्जती है।
यार इस seat से हम परेशान हो गए एकदम, बार बार जो है ना लूज का प्रॉब्लम आता है। क्या करें, आज जो है परमानेंटली इसको हम फिक्स कर देंगे। ये
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
ये हिलने का प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगा आप seat में, कभी भी नहीं आएगा। चलो चलते हैं, इसी तरह से चलाना पड़ेगा, हटा कैरियर में बैठ के चलाते हैं इस तरह से। हाँ अब ठीक है, अब seat का कोई नहीं है, first class. So hello guys, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल RAJU G में। सो गाइस, क्या आपका साइकिल का भी seat इस तरह से घूमता है, हिलने का प्रॉब्लम आता है, लूज होने का प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसे परमानेंटली फिक्स किस तरह से करें, किस तरह से क्या जाता है। तो जैसा कि देख पा रहे हैं हमारे पास तेरह नंबर का स्पैनर है, ठीक है, बारह तेरह नंबर का। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जैसा कि आप नट देख पा रहे हैं, आपका तेरह नंबर साइज का नट है, तो ये नट को हम इस तरह से टाइट करेंगे। ये देखिए, ये नट अगर आपका लूज रहेगा, इसे आप टाइट कर देंगे तो ये सीट पिलर पाइप आपका जाम हो जाएगा, ठीक है, टाइट हो जाएगा। उसके बाद जो ये घूमने का प्रॉब्लम है, ये देखिए हल्का टाइट किया तो ये देखिए घूमने का प्रॉब्लम हल्का हल्का जाम हो चुका है, फिक्स हो चुका है, ये देखिए, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा, फिर घूमने का प्रॉब्लम नहीं आएगा, लूज होने का प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन गाइस कई बार क्या होता है कि इसे हम जितना भी टाइट करते हैं ये टाइट होते जाता है। और ये जैसे कि सीट पिलर पाइप आप देख रहे हैं, ये सीट पिलर पाइप आपका जो होता है कि चपटा हो जाता है, चपटा हो जाने के बाद फुल टाइट तो ले लेता है, फिर आपका जो इस तरह से घूमने का प्रॉब्लम नहीं आता है, ठीक है, घूमने का प्रॉब्लम नहीं आता, लेकिन कुछ दिन चलने के बाद फिर ये घूमने का प्रॉब्लम आ जाता है। तो इसका मेन जो प्रॉब्लम होता है गाइस, ये सीट पिलर से होता है। अगर आपका साइकिल का सीट पिलर अगर सही है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, अगर सीट पिलर सही नहीं है तो फिर आपका लूज का प्रॉब्लम हमेशा आएगा, seat भी अप एंड डाउन का प्रॉब्लम आएगा और इस तरह से घूमने का प्रॉब्लम आएगा। तो हम आप लोग को कुछ दिखाना चाहेंगे, जैसा कि देख पा रहे हैं हमारा पैकेट में दो सीट पिलर पाइप है और एक सीट पिलर पाइप है, ये देखिए। जैसा कि ये तीनों सीट पिलर पाइप आप देख पा रहे हैं, तो एक आपका जो है लो क्वालिटी का है, एक आपका हाई क्वालिटी का है। जैसा कि हाई क्वालिटी का आप कलर देख पा रहे हैं, आपका सुनहरा कलर में है, ठीक है। तो दोनों का ही प्राइस क्या आएगा वो भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आप लोग को ये सीट पिलर पाइप दिखाएंगे। तो हम एक साइकिल में फिट किए थे, तो ये देखिए ये आपका जो है सामने से भी जो है दब चुका है और ये आपका ऊपर से भी दब चुका है, ठीक है। यानी seat इधर में आपका फिट होता है और आपका पाइप, ये जो पाइप है आपका फ्रेम का ट्यूब में फिट होता है। तो जब फ्रेम का ट्यूब का जो नट को ये वाला हम टाइट किए तो ये सीट पिलर पाइप अंदर से आपका दब चुका है यहाँ पर ही।
और यहाँ से आपका जो seat में दब चुका है। तो कुछ दिन चलने के बाद फिर लूज का प्रॉब्लम आ गया था ये seat पिलर का कारण से। तो कम दाम का seat पिलर कभी भी आप अपना साइकिल में ना लगाएं, जैसा कि हम आप लोग को अच्छे से दिखा दिए बता दिए। तो ये रहा कम दाम का seat पिलर, ये दोनों ही कम दाम का seat पिलर है और ये आपका हैवी seat पिलर पाइप है। तो दोनों का प्राइस क्या आएगा हम आप लोग को अच्छे से बताना चाहेंगे। तो ये कम दाम का अगर आप seat पिलर पाइप लेते हैं साइकिल शॉप से तो ये आपका 25 से 30 रुपए का अंदर में आपको मिल जाएगा। अगर आप हैवी वाला seat पिलर पाइप लेते हैं साइकिल दुकान से तो आपको जो है 30 से 35 से 40 45 रुपये का अंदर में आपका हैवी वाला seat पिलर पाइप मिल जाएगा, 50 रुपया भी लग सकता है। तो ये seat पिलर पाइप आपको अपना साइकिल में लगाना है। कितनों भी फुल से फुल टाइट कर दे ये आपका seat पिलर पाइप कभी भी चपटा नहीं होगा ये seat पिलर पाइप का जैसा, और हमेशा आपका फिक्स रहेगा seat, कभी भी लूज का प्रॉब्लम नहीं आएगा, हमेशा परमानेंटली फिक्स रहेगा। अगर आप seat पिलर पाइप सही लगा लेते हैं अपना साइकिल में, फ्यूचर कभी भी नहीं आएगा, क्योंकि हैवी seat पिलर पाइप जो होता है यह परमानेंटली फिक्स वाला होता है, इसके वजह से। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय Bharat. Please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।